Reliance Industries के चेयर मैन मुकेश अमबानी ने 46 वी सालाना आम बैठक में कई एहम फैसले लिए इसमें कमपनी के आगे के प्लैन और उनकी रणनीती का भी अंदाज़त दिया गया इन फैसलों में AI पर फोकस बढ़ाने और G of Air Fiverr लांच करने के साथ कमपनी के नतीजों का भी जिक्र किया गया इस दौरान उन्होंने नीता अमबानी के स्तीफे और Reliance के Board of Directors में ईशा, अकाश और अनन्त अमबानी के शामिल होने की बाद भी कही Shareholders, over the past few years Isha, Akash and Anand, as first among equals of the next generation leaders have fully immersed themselves in every aspect of Reliance. They have been working with our senior leaders in some of the most exciting projects in consumer businesses, digital enterprises, साथी मुकेश अंबानी ने चंद्रियान तीन की सफल लेंडिंग का जिक्र करते हुए कहा कि नया रिलाइंस भारत की ग्रोथ में अपना महदवपून योगदान देने के लिए प्रतिबद है मुकेश अंबानी ने जियो फिनांशियल सर्विसिस का रोड मैप पेश करते हुए बताया कि जियो फाइनस इंशियरेंस सेक्टर में एंट्री करेगी इसके लिए ग्लोबल लीडर से पार्टनर्शिप करेगी इसी के साथ कंपनी के जरीए 182 करोड भारतियों को फिनांशियल सर्विसिस दी जाएंगी कि जाएंगी